हेलो स्टूडेंट, चलिए SSC GD का एक क्वेश्चन देखते हैं। इसमें ये कह रहा है एस ने चालीस रुपये पर केजी के रेट पे चीनी खरीदी और उसे एक्स रुपये पर केजी की रेट से बेच दिया, लेकिन उसकी जो वज़न तोलने वाली मशीन थी उसमें खराबी के कारण वो एक किलो की वज़न की जगह रियल में 800 ग्राम ही वज़न तोल के देती है या दिखाती है। यदि उसका टोटल लाभ प्रतिशत थर्टी परसेंट था तो एक्स का मान क्या है, एक्स यानी कि सेलिंग प्राइस कितना है उसका। तो इस क्वेश्चन को अपने दो पार्ट में करते हैं। एक पार्ट अपने ले लेते हैं प्राइस का, जो रेट वो खरीद रहा है या बेच रहा है यानी कि मूल्य का, और दूसरा अपने ले लेते हैं वेट का यानी कि वज़न का, जितना वो तोल के देता है। तो अगर अपने बात करें तो ये वन थाउजेंड ग्राम यानी कि एक किलो की जगह आठ सौ ग्राम तोल के दे रहा है, तो इसका जो प्रॉफिट है वो हो गया टू हंड्रेड ग्राम। ये वेट के सिस्टम में हो गया कि एक किलो वो चालीस रुपये में लाया है और उसे वो एक किलो के, के जो बेच रहा है रियल में उसमें आठ सौ ग्राम में तोल के दे रहा है, तो उसका प्रॉफिट है दो सौ ग्राम। अगर अपने दो सौ ग्राम में वन थाउजेंड को डिवाइड करें तो इसके फाइव इक्वल पार्ट होते हैं, मतलब अगर अपने चालीस रुपये को पाँच इक्वल पार्ट में तोड़ते हैं तो एक पार्ट का वैल्यू आता है आठ रुपया, यानी कि दो सौ ग्राम की जो वैल्यू है वो है आठ रुपये, यानी कि वो चालीस रुपये में से बत्तीस रुपये का जो सामान है वो देता है और आठ रुपये प्रॉफिट कमा जाता है, यानी कि वेट सिस्टम में उसका जो प्रॉफिट है वो है आठ रुपया। चलिए अब इसके दूसरे हिस्से में आते हैं प्राइस वाले में। अगर अपने प्राइस की बात करें तो प्राइस वाले हिस्से में अपने देखें तो वो बोल रहा है इसमें जो टोटल प्रॉफिट इसका हो रहा है वो हो रहा है इसका थर्टी परसेंट। अगर अपने देखें तो उसने जो प्रोडक्ट बेचा वो बत्तीस रुपये का बेचा है, मतलब चालीस में से वो चालीस का सेल नहीं कर रहा, बत्तीस रुपये का सेल कर रहा है और उस पर थर्टी परसेंट का वो प्रॉफिट कमा रहा है। अगर अपने थर्टी परसेंट की वैल्यू निकालते हैं तो अपने पास में वैल्यू निकलती है नाइन्टी सिक्स पॉइंट टेन यानी कि नाइन पॉइंट सिक्स रुपीज़, यानी कि वो बत्तीस रुपये का टोटल सामान बेच रहा है और उस पर वो नौ रुपये साठ पैसे कमा रहा है। अगर अपने इस पर देखें तो नौ रुपये साठ पैसे में से वो जो आठ रुपया है ये कम तोल के कमा रहा है। अगर नाइन पॉइंट सिक्स में से एट रुपीज़ वो कम तोल के कमा रहा है तो बेचते वक्त वो कितना प्रॉफिट कमा रहा है, वन पॉइंट सिक्स। अब उसने इस प्रोडक्ट को ख़रीदा क्या रेट था, चालीस, और वन पॉइंट सिक्स में एक्स्ट्रा में बेच रहा है, तो उसका जो सेलिंग प्राइस है वो है forty one point six rupees पर के जी। और यही क्वेश्चन में पूछा गया तो अपना आंसर है इकतालीस रुपये साठ पैसे या forty one point six rupees पर के जी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.